चंदरपुर में कोईले की खान आइरन प्लांट समेते बड़े तादाद में इंडस्ट्रीज की भरमार है जिसकी वजह से चंदरपुर में गर्मी के मौसा में हद से ज्यादा गर्मी महसूस होती है अब यह अपरेल का महीना शुरू है और चंदरपुर में चवालिस डिग्री का पारा है चलचलाती गर्मी में लोग कपड़े से कवर कर खुद को बचाते हुए नजर आ रहे हैं सिगनल पर पड़े ट्राफिक के गर्मी भी 44 डिग्री की जुलस्ती गर्मी में यातिया सम्हाल नजर आ रहे हैं गर्मी इतनी है कि लोग प्यास बुझाने के लिए लस्ती जूज जैसे रहा चलते दुकानों का सहरा लेते नजर आ रहे हैं इतना ही नहीं इस जुलस्ती गर्मी से MBBS की पढ़ाई काने वाले चात्रों को भी नहीं छोड़ा चंदरपूर के जटपूरा गेट के पास MBBS के दो चात्रन नजर आए जो चलचलती गर्मी से निचात पाने के लिए एक आम रस की दुकान और आम रस पीने के लिए रोके हुए दिखाई दिये चंदरपूर शहर ये अत्याधिक तापमान का शहर माना जाता है और पिछले कही सालों से यहाँ पे उच्चतम जो तापमान था वो 48 और 49 डिगरी के बीच में एक या दो दिन रहता है इस साल मार्च महिना थोड़ा थंडा गया है मगर एप्पिल के चार तारिक से चंदरपूर का टेमपरेचर एकदम बढ़ गया और यहाँ पे एक हफता चंदरपूर का टेमपरेचर पूरे इंडिया ही नहीं पूरे वर्ड में सबसे अधिक तापमान था थोड़ा कम जादा तापमान बादलों के वज़े से कम हो रहा है मगर चंदरपूर का टापमान यह 42-43 डिगरी के बीच मने आज का टेमपरेचर जो है वो 44 अभी तक दूपेर का पाया जाता है और हो सकता है कि यह टेमपरेचर 44 फलस यह शाम तक यह टेमपरेचर जाएगा और इसी तरह दो या तीन दीन और अत्याधी तापमान के दीन चंदरपूर में यह विज़र में पाये जाने वाले हैं तो मेरी विनंती रहेगी कि नागरी कोने सावधान रहना चाहिए क्योंकि हीट स्ट्रोक होने की शक्यता ज्यादा होती है मुंबे में 15-15 लोग इसी ही के लिए सुनिल ताइड की स्पेशल रेपोर्ट